श्री दुर्गा ये नमाहा श्री दुर्गा शब्त शती पहला अध्याए मीधा रिशी का राजा सुरत और समाधी को भगवती की महिमा बताते हुए मधू कैटववद का प्रसंग सुनाना विनियोग ओम प्रथम चरण के भ्रह्म रिशी महाकाली देवता गायत्री चंद नंदा शक्ति रक्त दंति का बीच अगनी दत्व और रिगवेद स्वरूप हैं श्री महाकाली देवता की प्रसंगता के लिए प्रथम चरित्र के जप में विनियोग किया जाता है ध्यान भगवान विश्ण के सोच आने पर मदू और कैटप को मारने के लिए कमल जन्मा प्रह्मा जी ने जिनका स्तवन किया था उस महाकाली देवी का मैं सेवन करती हूँ वे अपने दस हातों में खड़क, चक्र, गदा, बान, धनुष, परिक, शूल, भुशंडी, मस्तक और शंक धारन करती हैं उनके तीन नेत्र हैं वे समस्त अंगों में दिव्वे आभूशनों से बिभूशित हैं उनके शरीर की कांती नील मणी के समान है वे दस मुख और दस पैरों से युप्त हैं ओम चंडिका देवी को नमस्कार है मारकंडी जी बोले सूरे के पुत्र शावर्नी जो आठवे मनु कहे जाते हैं उनकी उत्पत्ती की कथा विस्तार पूर्वक करता हूँ सूरे कुमार महा भाग सावर्नी भगवती महा माया के अनुग्रे से जिस प्रकार मनवंतर के स्वामी हुए वही प्रसंग सुनाता है पूर्वकाल की बात है स्वारोचीश मनवंतर में सुरत नाम के एक राजा थे जो चैत्र वैश में उत्पन हुए थे उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार था वे प्रजा का अपने औरस पुत्रों की भाती धरम पूर्वक पालन करते थे तो भी उस समय कोला ध्वन्शी नाम के शत्रिय उनके शत्रू हो गए राजा सुरत की दंडनीती बड़ी प्रवल थी उनका शत्रूओं के साथ संग्राम हुआ यद भी कोला ध्वन्शी संख्या में कम थे तो भी राजा सुरत उनसे युद्ध में परास्त हो गए तवे युद्ध भूमी से अपने नगर को लोटाए और किवल अपने देश के राजा होकर रहने लगे किन्तु वहां भी उन प्रवल शत्रूओं ने उस समय महाभाग राजा सुरत पर आकर्मन कर दिया राजा का बल शीन हो चला था इसलिए उनके दुष्ट बलबान और दुरात्मा मंत्रियों ने वहां उनकी राजधानी में भी राजकी ए सेना और खजाने को हत्या लिया सुरत का प्रभुत्व नश्ट हो चुका था इसलिए विशिकार खेलने के बहाने गोड़े पर सवार होकर वहां से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए वहां उन्होंने विपरवर मेधा मुनी का माश्रम देखा जहां कितने ही हिंसक जीव अपनी स्वभाविक हिंसावरती को छोड़कर परम शांत भावसे रहते थे मुनी के बहुत से शिष्ये उस वन की शोभा बड़ा रहे थे वहां जाने पर मुनी ने उनका सतकार किया और वे उन्मुनी श्रेष्ट के आश्रम पर इधर उदर विचरते हुए कुछ काल तक रहे फिर मम्ता से आकरिष्ट चित्त होकर वहां उस प्रकारचिन्दा करने लगे इपूर्व काल में मेरे पूर्वजों ने जिनका पालन किया था वही नगर आज मुझसे रही थे पता नहीं मेरे दुराचारी भृत्तगण उसकी धर्म पूर्वक रक्षा करते भी होंगे या नहीं जो सदा मद की वर्षा करने वाला और शूर वीर था वहे मेरा प्रधान हाती अब शत्रूओं के अदीन होकर ने जाने किन भोगों को भोगता होगा जो लोग मेरी कृपा, धन और भोजन पाने से सदा मेरे आगे पीछे चलते थे वे निश्चे ही अब दूसरे राजाओं का अनुसरन करते होंगे उन अपवई लोगों के दुआरा सदा खर्च होते रहने के कारण अत्यंत कष्ट से जमा किया हुआ मेरा खा जाना अब खाली हो गया होगा ये तथा और भी ऐसी ही कितनी ही बातें राजा सुरत निरंतर सोचते रहते थे एक दिन उन्होंने वहाँ विप्रवर मेधा के आश्रम के निगट एक वैश्य को देखा और उससे पूछा भाई तुम कौन हो यहां तुमारे आने का क्या कारण है तुम क्यों शोक ग्रस और अन्मने से दिखाई देते हो राजा सुरत का यह प्रेम पूर्वक कहा हुआ वचन सुनकर वैश्य ने विनीत भाव से उन्हें प्रणाम करके कहा वैश्य भूला राजन मैं धनियों के कुल में उत्पन एक वैश्य हूँ, मेरा नाम समाधी है मेरे दुष्ट स्तरी पुत्रों ने धन के लोब में आकर मुझे घर से निकाल दिया है मैं इस समय धन, इस्तरी और पुत्रों से वंजित हूँ मेरे विश्वश्णिय बंधों ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया है इसलिए दुखी होकर मैं वन में चला आया हूँ यहां रहेकर मैं इस बात को नहीं जानता कि मेरे पुत्रों की, स्त्री की और स्वेजनों की कुशल है भी या नहीं इस समय घर में वे कुशल से रहते हैं या उन्हें कोई कश्ट है, वे मेरे पुत्र कैसे हैं, क्या वे सदाचारी हैं, अथ्वा दुराचारी हो गए हैं राजा ने कहा, जिन लोभी, स्त्री पुरुष आदी ने धन के कारण तुमें घर से निकाल दिया, उनके प्रती तुमारे चित्तों में इतना स्ने का बंधन क्यों है? वे श्यवगुला, आप मेरे विशय में जैसी बात कहते हैं, वे सब ठीक है, किन तु क्या करूँ? मेरा मा निश्टुर्ता धारन नहीं करता जिनों ने धन के लूब में पढ़कर पिता के प्रती स्नेहें, पती के प्रती प्रेम और आत्मी जन के प्रती अनुराग को तिलांचली दे दी, मुझे घर से निकाल दिया, उनहीं के प्रती मेरे हिर्दे में इतना स्नेहें है महामते, गुणहीन बंदुओं के प्रती भी, जो मेरा चित इस प्रकार प्रेम मगन हो रहा है, यह क्या है? इस बात को मैं जान कर भी नहीं जान पाता उनके लिए मैं लंबी सांसे ले रहा हूँ, और मेरा इर्दे अत्यन्त दुखित हो रहा है उन लोगों में प्रेम का सर्वता अभाव है, तो भी उनके प्रती जो मेरा मन निष्ठुर नहीं हो पाता, उसके लिए मैं क्या करूँ? मारकंडे जी कहते हैं, ग्रहामन तदंतर राजाओं में श्रेष्ट सुरत और वे समाधी नामक वैश्चे दोनों साथ साथ मेधा मुनी की सेवा में उपस्तित हुए और उनके साथ यथा योग्य न्यायकूल विनैपूर्ण वरताव करके बैठे तद पश्चात, वैश्य और राजा ने कुछ वारतालाब आरंब किया राजा ने कहा भगवन, मैं आपसे एक बात पूछना जाता हूँ उसे बताईए, मेरा चित अपने अधीन ने होने के कारण वह बात मेरे मन को बहुत दुखी करती है जो राज्य मेरे हाथ से चला गया है उसमें और उसके संपूर्ण अंगों में मेरी ममता बनी हुई है मुनिश्रेष्ट यह जानते हुए भी के वह वह अब मेरा नहीं है अज्यानी की भाती मुझे उसके लिए दुख होता है यह क्या है? इधर यह वैश्य भी घर से अपमानित होकर आया है इसके पुत्र और स्त्री और भ्रत्यों ने से छोड़ दिया है स्वैजनों ने भी इसका परित्याग कर दिया है तो भी वह उनके प्रती अत्यंत हार्दिक्स नहीं रखता है इस प्रकार यह तथा में दोनों ही बहुत दुखी हो रहे हैं इसमें प्रत्याक्ष दोश देखा गया है उस विशे के लिए भी हमारे मन में मंता जनित आकर्षन पैदा हो रहा है महाभाग हम दोनों समझदार हैं तो भी हम में जो मुह पैदा हो गया है नहीं क्या है विवे किशुन्य पुरुष की भादी मुझ में और इसमें भी यह मूर्ता प्रत्याक्ष दिखाई देती है रिशी बोले महाभाग विशे मार्ग का ज्यान सब जीवों को है इस प्रकार विशे भी सबके लिए अलग-अलग है कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते और कुछ रात में ही नहीं देखते जो कुछ ऐसे जीव हैं जो दिन और रात्री में बराबर देखते हैं यह ठीक है कि मनुष्य समझदार होते हैं परंतु केवल वेही ऐसे नहीं होते पशू, पक्षी और म्रिग आदी सभी प्राणी समस्तार होते हैं मनुष्य की समझ भी वैसी ही होती है जैसी उन म्रग और पक्षियों की होती है तथा जैसी मनुष्यों की होती है वैसी ही उन म्रग पक्षी आदी की भी होती है यहे तथा अन्ने बाते भी प्रायदोनों में समान ही हैं समझ होने पर भी इन पक्षियों को तो देखो ये स्वेम भूख से पीडित होते हुए भी मोहोवश बच्चों की चोँच में कितने चाव से अन्न के दाने डाल रहे हैं नर्श्रेष्ट क्या तुम नहीं देखते कि ये मनुश्य समझदार होते हुए भी लोभवश अपने किये हुए उपकार का बदला पाने के लिए पुत्रों की अभिलाशा करते हैं यद पी उन सब में समझ की कमी नहीं है तता पी वे संसार की स्थिती बनाए रखने वाली भगवती महा माया के प्रभाव द्वारा ममता में भमर से योक्त मोहों के गहरे गर्थ में गिराए गए हैं इसलिए इसमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए जगदीश्वर भगवान विष्णू की योग निद्रस्वरूपा जो भगवती महा माया हैं उन्हीं में से यह जगत मोहित हो रहा है वे भगवती महा माया, देवी, ज्यानियों के भी चित्त को बलपूर्व कहींच कर मुहों में डाल देती हैं वे ही इस संपून चराचर जगत की श्रिष्टी करती हैं और वे ही प्रसन होने पर मनुष्यों को मुक्ती के लिए बर्दान देती हैं वे ही पराविध्या, संसार भंधन और मुक्ष की हेतु भूता, सनातनी देवी तथा संपून एश्वर्यों की भी अदिश्वरी हैं राजा ने पूछा भगवन आप जिने महा माया कह रहे हैं वे देवी कौन है? ब्रहमन उनका आबिर्भाव कैसे हुआ? उनके चरित्र कौन कौन से हैं? प्रहम वेताओं में श्रेष्ट महेर्षे उन देवी का जैसा प्रभाव हो, जैसा भी स्वरूप हो और जिस प्रकार प्रादुर्भाव हुआ हो वे हैं सब मैं आपके मुख से सुनना चाहता हूँ तिशी ने कहा राजन वास्तब में तो वे देवी ही नित्य स्वरूपा हैं संपूर्ण जगत उनही का रूप है उन्होंने समस्त विश्व को व्याप्त कर रखा है तथा भी उनका प्राकट अनीक प्रकार से होता है वे है मुझसे सुनों यद पिवे नित्य और अजन्मा ह तथा भी यह देवताओं का कार्यासित करने के लिए प्रकट होती हैं उस समय लोक में उत्तपन हुई कहलाती हैं कल्प के अंत में जब संपूर्ण जगत एकार्ण में निकमंगन हो रहा था तो सब के प्रभू भगवान वेश्णों शेश नाग की स्रया बिचाकर योग नि के नाम से विख्यात थे वे दोनों प्रह्मा जी का बद्ध करने के लिए तयार हो गए भगवान विश्णू के नाभी कमल में विराजमान प्रजापती प्रह्मा जी ने जब उन दोनों भयानक असुरों को अपने पास आया और भगवान को सोया हुआ देखा तो वे एकाग पुरचित्त होकर भगवान विश्णू को जगानी के लिए उनके नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का स्तवन आरंब करने लगे जो उस विश्व की अधिश्वरी, जगत को धारन करने वाली, संसार का पालन और संगार करने वाली और तेज स्वरूपा ब्रह्मा जी ने कहा देवी तुम ही स्वधा और तुम ही वश्टकार हो, स्वर भी तुमारे ही स्वरूप हैं, तुम ही जीवन दायनी सुधा हो, नित्य अक्षर प्रणव में आकार, उकार, मकार, इन तीनों मात्राओं में तुम ही स्थित हो, तथा इन तीनों मात्राओं क अतिरिक्त जो बिंदु रूपा, नित्य, अर्ध मात्रा हैं, जिनका विशेश रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता, वह भी तुम ही हो। इस विश्व की उत्पत्ती के समय तुम शिष्टी सुरूपा हो, पालनकाल में स्थिती रूपा हो और कलपांतर के अंत में संघार रूप धारन करने वाली हो। तुम ही श्री, तुम ही ईश्वरी, तुम ही शी और तुम ही बोध स्वरूपा, बुद्धी हो। लज्जा, पुष्टी, तुष्टी, शान्ती और शमा भी तुम ही हो। तुम खंग धारनी, शूल धारनी, घोर रूपा और गदा, चक्र, शंक और धनुष धारन करने वाली हो। बान, मुशुंडी और परेक ये तुमारे ही अश्ट्र हैं। तुम सौमे और सौमे तर हो। इतना ही नहीं, जितने भी सौमे और सुन्दर पधार्थ हैं। उन सब की अपेक्षा तुम अत्यधिक सुन्दरी हो। पर और अपर सबसे परे रहने वाली परमीश्वरी तुम ही हो। सर्विस्वरूपे देवी कहीं भी सत असत रूप जो कुछ वस्तुएं हैं और सब की जो शक्ती है वह तुम ही हो। ऐसी अवस्ता में तुमारी स्तुती क्या हो सकती है। जो इस जगत की श्रिष्टी, पालन और संगहार करते हैं। उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा के अधीन कर दिया है, तब तुम्हारी स्तुती करने में यहां कौन समर्थ हो सकता है। शीग्र ही जगा दो साथ ही उनके भीतर इन महान असुरों को मार डालने की बुद्धी भी उत्पन कर दो विशी कहते हैं राजन जब ब्रह्मा जी ने वहां मदू और कैटप को मारने के उदेश्य से भगवान विश्णू को जगाने के लिए तमूगुन की अधितास्री देवी योग निंद्रा की इस प्रकार स्तुती की तब वे भगवान के नेत्र, मुख, नसिका, बाहू, रद्यय और वक्षस्तल से निकल कर अव्यक्त जन्मा प्रह्मा जी की दिश्टी के समक्ष खड़ी हो गएं योग निंद्रा से मुक्त होने पर जगत के स्वामी भगवान जनारदन उस एकार्णव के जल के शेशनाक की सहिया से जाग उठे फिर उन्होंने उन दोनों असरों को देखा वे दुरात्मा मधूर कैटब, अत्यंत बलवान और पराकर्मी थे और वे क्रोध से लाल आखे किये, ब्रहमा जी को खा जाने के लिए उद्योग कर रहे थे तब भगवान श्री हरी ने उठकर उन दोनों के साथ पांच हजार वर्षों तक केवल बाहु युद्ध किया वे दोनों भी अत्यंत बल के कारण उन्मुद हो रहे थे इधर महा माया ने उन्हें मोहों में डाल रखा था इसलिए वे भगवान विश्णू से कहने लगे हम तुमारी बीरता से संतुष्ट हैं तुम हम लोगों से कोई वर मागो श्री भगवान बोले यदि तुम मुझ पर प्रसंद हो तो मेरे हाथ से मारे जाओ बस इतना ही वर मैं मांगता हूँ यहां दूसरे किसी वर से क्या लेना है रिशी ने कहा इस प्रकार दोके में आ जाने पर जब उन्होंने संपूर्ण जगत में जल ही जल देखा तब कमल नैन भगवान से कहा जहां प्रत्वी जल में डोबी ना हो जहां सूखा स्थान हो वही हमारा बद्द करो रिशी कहते हैं तब तथास्तु कहेकर शंक, चक्र और गदाधारन करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तक अपनी जांग पर रखकर चक्र से काट डाले इस प्रकार ये देवी महा माया ब्रह्मा जी की स्तुती करने बद स्वयम प्रकट हुई थी अब पुन्हें तुमसे उसके प्रभाव का वर्णन कहता हूँ, सुनो इस प्रकार श्रीमार कंडे जी पुराण में सारोनिक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्तम में मधू केटव बद नाम का पहला अध्याय समाप दूआ